नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है रजनीश, स्वागत करता हूं आपका हमारे YouTube channel connecting India Exim solution में। दोस्तों, connecting India Exim solution India का ऐसा प्लेटफॉर्म है जो आपको export import से रिलेटेड सारी जानकारी डिटेल में बताता है, आपको समझाता है India से एक्सपोर्ट कैसे करें, India में इंपोर्ट कैसे करें, उसका प्रोसीजर क्या है, क्या क्या डॉक्यूमेंट आपको बनाने रहेंगे, किस तरीके से मार्केटिंग करनी है, बायर फाइंड करना है, इन सारी चीज़ों के बारे में डिटेल में जानकारी जो है आपको हमारे यूट्यूब channel के माध्यम से प्रोवाइड कराई जाती है। तो इसी के साथ मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा कि अगर आप हमारे यूट्यूब channel पर नए हैं तो हमारे channel को Subscribe करें, बेल आइकन को प्रेस करें ताकि आपको हमारे आगे आने वाले वीडियोज के नोटिफिकेशन मिलते रहें। दोस्तों, वीडियो में बढ़ते आगे बात कर लेते हैं India से salt export करने के बारे में, नमक का एक्सपोर्ट। तो हाँ दोस्तों, हम बात करें नमक के एक्सपोर्ट की। नमक का एक्सपोर्ट जो है काफ़ी अच्छी मात्रा में और काफ़ी सारी कंट्रीज़ में India से एक्सपोर्ट किया जा रहा है। नमक जो है अगर उसके चैप्टर की बात करें तो नमक जो है आपका चैप्टर नंबर 25 में आता है और उसके एचएसएन कोड की बात करें तो उसका एचएसएन कोड है 25010010। इस एचएसएन कोड के अंदर जो है नमक जो है India से एक्सपोर्ट होता है। दोस्तों, नमक जो है खाने पीने की काफ़ी सारी चीज़ों में डेली यूज़ की चीज़ है जो हमेशा जो है यूज़ में रहती है। तो ये एक ऐसा नहीं है कि सीजनेबल आइटम है, ये आप पूरे साल भर जो है एक्सपोर्ट कर सकते हैं। तो इस प्रोडक्ट में काम करने का सबसे पहला फ़ायदा तो यही है कि इसकी डिमांड जो है इंटरनेशनल और लोकल मार्केट में हमेशा बनी रहती है, क्योंकि ये कई सारे फूड आइटम में, कई सारे प्रोडक्ट्स में इसका यूज आता है। तो खाने पीने की चीज़ में तो जो है नमक का यूज़ होता ही है, उसके साथ साथ इसका काफ़ी सारा इंडस्ट्रियल यूज़ भी है। जैसे कि नमक का यूज़ आपके ग्लास इंडस्ट्री में किया जाता है, पॉलिस्टर इंडस्ट्रीज में किया जाता है, प्लास्टिक इंडस्ट्रीज में किया जाता है, लेदर एंड केमिकल इंडस्ट्रीज में किया जाता है, क्लीनिंग एजेंट के रूप में भी इसको काम में लिया जाता है। मतलब गैस एंड ऑयल के जो वेल्स होते हैं उनमें क्लीनिंग करने के लिए क्लीनिंग एजेंट के रूप में भी जो है नमक का यूज किया जाता है, salt का यूज किया जाता है। पेपर इंडस्ट्रीज में, टायर्स इंडस्ट्रीज में, ब्रास मैन्युफैक्चरिंग में भी आपके नमक का, salt का यूज किया जाता है। तो salt का बहुत सारा यूजेज है, डिफरेंट डिफरेंट इंडस्ट्री के अंदर इसको यूज में लिया जाता है, इसलिए इसकी फॉरेन मार्केट में डिमांड भी बहुत अच्छी है, बहुत अच्छा जो है इसका डिमांड रहता है फॉरेन मार्केट में। तो आप भी जो है इसको एक्सपोर्ट करके काफ़ी अच्छा पैसा, काफ़ी अच्छा मुनाफा फॉरेन मार्केट में कमा सकते हैं। अगर दोस्तों export quality के salt की बात करें और क्या-क्या टाइप्स की बात करें कि किस किस टाइप का जो है salt जो है एक्सपोर्ट होता है India से, तो India से जो है हिमालय पिंक salt जो है एक्सपोर्ट होता है, आयोडाइज जो salt होता है वो एक्सपोर्ट होता है, ब्लैक salt भी एक्सपोर्ट होता है आपका, अनक्रश्ड salt भी एक्सपोर्ट होता है, साथ में आपका रॉक salt भी जो है एक्सपोर्ट होता है। अगर फाइनेंशियल ईयर 2022-23 की बात की जाए तो फाइनेंशियल ईयर 2022-23 के अंदर India ने करीब करीब 338 मिलियन डॉलर का जो है एक्सपोर्ट किया India से और बहुत अच्छी जो है ये वॉल्यूम रहा है। लास्ट ईयर में थोड़ा कम रहा था, अभी 22-23 के अंदर ये थोड़ा सा बढ़ा है और तीन सौ मिलियन डॉलर का जो है India ने एक्सपोर्ट किया है। तो काफ़ी अच्छी मात्रा में जो है ये एक्सपोर्ट होता है ये प्रोडक्ट, तो आप भी इस प्रोडक्ट का बिजनेस कर सकते हैं। बहुत अच्छा खासा जो है इसका प्रॉफिट मार्जिन आपको देखने को मिलता है। अब बात करते हैं सोर्सिंग की कि भाई नमक कहाँ से खरीदा जाए, कहाँ से सोर्सिंग की जाए। दोस्तों नमक में एक थोड़ा सा ये बात है कि नमक की कई बार नमक जो है प्रोसेस्ड होने के बाद ही जो है एक्सपोर्ट होता है। तो जो आयोडाइज salt वगैरह होता है तो आपको किसी न किसी कंपनी के साथ टाइप करके या उनका एनओसी लेके उन्हीं का ही नमक आपको एक्सपोर्ट करना रहेगा। भाई अगर आपका कोई प्लांट नहीं है मैन्युफैक्चरिंग का या उसको आयोडाइज बनाने का या उसको रिफाइन करने का अगर कोई प्लांट आपका नहीं है तो आपको जो है किसी दूसरी कंपनी का ही आ, salt लेके उसको सेल करना रहेगा, चाहे वो ब्लैक salt हो गया या पिंक salt हो गया या कोई भी दूसरे salt हो गए। इंडस्ट्रियल यूज के लिए आप किसी कंपनी से या डायरेक्ट आप जो नमक की जो झीलें होती है उस साइड में जो प्रोसेसिंग यूनिट्स होती है वहाँ से आप जो है नमक को परचेज कर सकते हैं। अगर नमक प्रोड्यूसिंग स्टेट की बात की जाए तो उसके अंदर आपको गुजरात सबसे पहले नंबर पे है, उसके बाद तमिलनाडु है, राजस्थान है। राजस्थान में भी काफ़ी अच्छी झीलें हैं नमक की जहाँ से नमक को प्रोड्यूस किया जाता है, बट गुजरात नंबर वन पे है। गुजरात के अंदर काफ़ी सारी झीलें हैं जहाँ पे नमक का प्रोडक्शन किया जाता है और वहाँ से आसपास के एरिया में काफ़ी सारी यूनिट्स लगी होती है जो इसको रिफाइन करती है, नमक को बनाने का काम करती है। तो आप वहाँ से भी नमक को खरीद सकते हैं। बाकी जो रॉ फॉर्म के अंदर नमक जाता है वो आप डायरेक्टली भी आ, सेल कर सकते हैं परचेज करके। जनरली तो आप डिफरेंट डिफरेंट ब्रांड का जो salt जो है खरीद के आप एक्सपोर्ट कर सकते हैं। दोस्तों बात कर लेते हैं टॉप इंपोर्टर कंट्रीज की कि किन किन कंट्रीज के अंदर India के salt का डिमांड रहता है, किन कंट्रीज में आप इसको एक्सपोर्ट कर सकते हैं। तो इंडियन salt की डिमांड जो है आपकी यूएसए में रहती है, कनाडा में है, नेपाल में है, यूके में है, ऑस्ट्रेलिया में है, Bangladesh, Bhutan, Kuwait, Malaysia, Maldives, New Zealand, Nigeria, Oman, UAE, करीब करीब 30 से ज़्यादा कंट्रीज़ के अंदर जो है हमारा नमक एक्सपोर्ट होता है। डिफरेंट डिफरेंट टाइप का salt है वो India से इन 30 से ज़्यादा कंट्रीज़ के अंदर एक्सपोर्ट होता है। मैं कोशिश करूंगा कि सारी कंट्रीज़ की लिस्ट जो है आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूं, तो आप डिस्क्रिप्शन में जाके उन कंट्रीज़ की लिस्ट भी देख पाएंगे पूरी 30 कंट्रीज़ की। दोस्तों अगर प्रॉफिट मार्जिन की बात करें तो लोकल प्राइसिंग जो है आपको 20 से 22 रुपए किलो में salt मिल जाता है। अगर आयोडाइज salt की बात करें, देखिए काला नमक जो होता है वो अस्सी नब्बे रुपए किलो तक भी होता है। तो डिफरेंट डिफरेंट salt की अलग अलग प्राइस होती है, उसी हिसाब से आपके मार्जिन निकल के आते हैं। फिर भी salt के ऊपर जो हमने मार्जिन देखा है, अगर बीस बाईस रुपए का salt है वो पैंतीस रुपए किलो तक आपका सेल हो जाता है। अगर आयोडाइज टाटा salt की भी अगर बात करें तो फॉरेन मार्केट के अंदर, तो आप सिंपली उन कंपनीज के साथ एनओसी ले लें, जैसे टाटा salt से आप एनओसी ले लें और फिर जो है उसके एक्सपोर्ट करें आप उसके प्रोडक्ट को, तो आपको काफी अच्छा बेनिफिट उसमें देखने को मिलता है। जो salt का जो बिजनेस है, salt के बिजनेस में एक थोड़ा सा है कि अगर आप के पास इन्वेस्टमेंट कम है, अगर आपके पास ज्यादा पैसा नहीं है तो कम इन्वेस्टमेंट में भी आप इस प्रोडक्ट को एक्सपोर्ट कर सकते हैं, क्योंकि salt की रिक्वायरमेंट दो टन, तीन टन, पांच टन तक ही मैक्सिमम रहती है। इसका कोई पूरा ऐसे कोई कंटेनर नहीं जाता। अगर इंडस्ट्रियल यूज में अगर कहीं बहुत ज्यादा क्वांटिटी डिमांड में रहती है तब जाके आप इसको कंटेनर्स में कर सकते हैं। बट जनरली जो मैंने देखा है डेटा के अकॉर्डिंगली तो ये आपका एक टन, दो टन पीसेज में इनमें ही जाता है ज्यादातर। तो लो बजट के साथ भी अगर आप इस प्रोडक्ट को शुरू करना चाहते हैं तो आप इसको शुरू कर सकते हैं। अगर आपके पास इन्वेस्टमेंट कम है तो आप इसमें आ सकते हैं और लो क्वांटिटी के साथ भी आप इसको एक्सपोर्ट कर सकते हैं। जरूरी नहीं आपको पूरे कंटेनर की इसमें जरूरत रहेगी। तो आपको आराम से अगर सारे खर्चे निकालने के बाद अगर आपका इसमें दस पंद्रह रुपए का आराम से मार्जिन आपको इसमें देखने को मिल जाता है तो दस रुपये पर केजी पे मार्जिन इसमें आपको देखने को मिलता है। और दूसरे salt होते हैं उनमें 20 से 30 रुपए पर केजी का भी मार्जिन देखने को मिलता है। अगर आप 80-90 रुपए किलो का ब्लैक salt लेते हैं तो वो आपका आराम से काफ़ी अच्छी प्राइसिंग के ऊपर एक सौ तीस से लेकर एक सौ चालीस रुपये किलो तक फॉरेन मार्केट में बिक जाता है। तो काफ़ी अच्छा मार्जिन वहाँ पे भी आपको देखने को मिलता है। तो मार्जिन अच्छा खासा हाई है, बट इसकी थोड़ी सी जो क्वांटिटी है वो थोड़ी सी कम रहती है, तो उस हिसाब से आप मार्जिन बढ़ा भी सकते हैं। अगर आपके सिर्फ क्वांटिटी आपसे एक टन मांगी जा रही है तो आपके उसी हिसाब से मार्जिन को आप thirty percent, forty percent, fifty percent तक भी ले जा सकते हैं। अब दोस्तों बात कर लेते हैं डॉक्यूमेंट की कि अगर आपको नमक एक्सपोर्ट करना है तो क्या-क्या डॉक्यूमेंट जो है आपको उसमें बनाने रहेंगे। तो आपको इसमें जीएसटी आप सिंपली ले लें, जीएसटी के बाद आप एडी कोड लेटर ले लें बैंक से, उसके बाद आपको इंपोर्ट एक्सपोर्ट कोड बनाना होता है। इंपोर्ट एक्सपोर्ट कोड के साथ आपको इंस्पेक्शन सर्टिफिकेट जो सबसे इंपॉर्टेंट है नमक के एक्सपोर्ट में, जो आपका salt डिपार्टमेंट है वहां से आपको एनेक्सर ए भर के जमा कराना होता है। उनकी वेबसाइट पर अगर आप जाओगे, salt डिपार्टमेंट की जस्ट वेबसाइट आप सर्च करें, वहां उन्होंने बताया हुआ है कि कितनी कितनी क्वांटिटी आप एक्सपोर्ट करते हैं, उसके ऊपर कितने सैंपल आपको वहां पे भेजने हैं। उसी तरीके से आपको सैंपल भेजना है और सैंपल भेजने के बाद वो सर्टिफिकेट इशू करेंगे आपको। तो इंस्पेक्शन सर्टिफिकेट आपको इसमें लेना पड़ता है, तभी जाके आप जो है इसका एक्सपोर्ट कर पाएंगे। तो lab report, test report, inspection certificates वगैरह, एफएसएसआई का सेंट्रल लाइसेंस, export import में सेंट्रल लाइसेंस काम करता है एफएसएसआई का, तो एफएसएसआई का सेंट्रल लाइसेंस भी आपको इसमें लेना पड़ेगा। तो इस तरीके से जो है आपको ये सारे सर्टिफिकेट ले लेने हैं। इसके लिए कोई स्पेसिफिक आरसीएमसी तो नहीं है, फिर भी आप फीओ का आरसीएमसी लेके इसमें काम कर सकते हैं salt में। और अगर इसके केमिकल कंपोजिशन से कुछ तैयार हुआ है तो केमेक्सिल का सर्टिफिकेट भी इसमें डिमांड में रह सकता है, बट ऐसा कोई इसमें खास डिमांड में कोई आरसीएमसी नहीं आता है। और सिंपली आपको एफएसएसआई सर्टिफिकेट और कुछ inspection certificate, test report, lab report की इसमें जरूरत पड़ती है। उसके बाद परफॉर्मा इनवॉइस हो गया, कमर्शियल इनवॉइस है, शिपिंग बिल है, सर्टिफिकेट ऑफ ओरिजिन आपका इसमें बनेगा और बिल ऑफ लेडिंग आपका इसमें बनेगा। तो इस तरीके से ये डॉक्यूमेंट जो है आपके इसमें तैयार किए जाते हैं। इसके बाद बात करते हैं दोस्तों कंप्लीट प्रोसीजर की कि salt को एक्सपोर्ट कैसे किया जाए। जैसे सबसे पहले आप अपनी फर्म का नाम डिसाइड करें, फर्म का रजिस्ट्रेशन कराएं, salt कहां से लेना है ये पता करें, किस कंपनी का लेना है उसकी प्राइसिंग को पता करें, कुछ डेटा आप कलेक्ट करें कि फॉरेन मार्केट के अंदर क्या प्राइस पे आपका salt बिकता है, तो वो डेटा के लिए आप भी हमसे कॉन्टेक्ट कर सकते हैं। हम आपको उसमें बायर का नाम भी हम आपको प्रोवाइड कराते हैं कि किन किन कंट्रीज में आपका प्रोडक्ट जा रहा है, ये सारा हम एनालिसिस करते हैं और आपको एक पूरा डेटा जो है उसमें प्रोवाइड होता है। बायर का अगर आपको डेटा चाहिए तो उसके लिए भी आप हमसे कॉन्टेक्ट करते हैं, जिसमें salt बायर का डेटा जो है हम आपको प्रोवाइड कराएंगे। तो आपको ये पता करना होता है कि किन कंट्रीज में क्या प्राइसिंग पे चल रहा है। आप अपनी कंपनी का रजिस्ट्रेशन कराते हैं, जीएसटी लेते हैं, प्रोपराइटर बनाए, प्राइवेट लिमिटेड बनाए, पार्टनरशिप बना, फर्म बनाए, कुछ भी आप जैसी चाहे वैसी फर्म बना सकते हो, उससे कोई ज़्यादा दिक्कत नहीं आती है export import business में। उसके बाद आप उसका जो है करंट अकाउंट ओपन कराते हैं। करंट अकाउंट के बाद इंपोर्ट एक्सपोर्ट कोड ले लेते हैं। आपको उसका इंस्पेक्शन सर्टिफिकेट लेना है, एफएसएसआई सर्टिफिकेट वगैरह लेना है और साथ में आपको जो है पोर्ट पर रजिस्ट्रेशन करा लेना है और एक सी एच ए उस बॉर्डर या एयरपोर्ट या सी पोर्ट पर आपको अपॉइंट करना है जहां से आप एक्सपोर्ट करने वाले हैं। उनसे आपको सारे चार्जेस ले लेने हैं कि सी पोर्ट पे आपको क्या चार्ज लगेगा, ट्रांसपोर्टेशन कैसे रहेगा उसमें, ये सारी चीज़ें आपको समझ लेनी है। उसके बाद आपको बायर फाइंडिंग की प्रोसेस चालू करनी है। बायर फाइंडिंग आप जो है सोशल मीडिया के थ्रू, डेटा से या गूगल से सर्च करके या हमारे द्वारा भी हम आपको बायर का डेटा प्रोवाइड कराते हैं, उससे भी आप बायर फाइंड कर सकते हैं। और उसके बाद आपको उससे डील करनी है, पेमेंट अपने अकाउंट में डलाना है, मटेरियल को डिस्पैच करना है, पोर्ट पे आपका सी एच उसका कस्टम क्लियरेंस करा के बायर के यहाँ डिलीवरी दे देगा। उसके बाद जो भी डॉक्यूमेंट आएंगे, बिल ऑफ लेडिंग या एयरवे बिल वगैरह, commercial invoice, certificate of origin वगैरह, ये आपको जो है फिर बायर को कुरियर कर देने होते हैं और बायर जो है अपना मटेरियल वहां पे जब पहुंच जाएगा तो उसको डॉक्यूमेंट दिखा के वहां से अपना मटेरियल छुड़ा लेता है। तो इस तरीके से दोस्तों आपका जो है salt export का प्रोसीजर यहाँ पे कंप्लीट होता है। दोस्तों अगर आप सीखना चाहते हैं कंप्लीटली एक्सपोर्ट और इंपोर्ट तो आप ज्वाइन कर सकते हैं हमारा सेवन डेज का ऑनलाइन ट्रेनिंग प्रोग्राम, जिसमें मैं आपको सिखाता हूं कि किस तरीके से एक्सपोर्ट करें, उसका प्रोसीजर क्या है, क्या क्या डॉक्यूमेंट आपको बनाने हैं, किस तरीके से मार्केटिंग होती है, किस तरीके से बायर आपका फाइंड किया जाता है, ऑनलाइन हम कैसे बायर ढूंढते हैं, मैं कैसे मेरे प्रोडक्ट को एक्सपोर्ट करता हूं, उसका बायर कैसे ढूंढता हूं, ये सब आपको लाइव प्रोसीजर्स वगैरह सब कुछ आपको बताया जाता है। तो अगर आप ज्वाइन करना चाहते हैं ऑनलाइन ट्रेनिंग तो आप हमें स्क्रीन पे दिए नंबर पर कांटेक्ट कर सकते हैं। साथ में आप हमें फॉलो कर सकते हैं सोशल मीडिया पे, जिसमें हम latest export import related update आपके साथ डेली बेसिस पे शेयर करते हैं। तो आपको हमारे सोशल मीडिया के लिंक जो है डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे, तो आप वहां से जाके हमें ज्वाइन कर सकते हैं। मिलते हैं हमारे नेक्स्ट वीडियो में। Thank you very much.